हवा किसी गती, शूने दुरघटनाओं का किर्तिमान, लेट होने की वार्षिक गर एक मिनिट से भी कम, हवाई यात्रा से भी कम समय, जो सबसे लंबी 21 किलो मीटर सुरंग से निकल कर कई नदियों को पार कर समुद्र को चीर कर निकलती हो, जो मेकेन इंडिया के सपने को सच क पर दिखाती हो, आईए किसी सुनेहरे सपने से लगने वाली इस फ्रेन को हकीकत के परदे पर मिलकर देखते हैं परियोजना का निर्माण एवं संचालन, National High Speed Rail Corporation Limited करेगा परियोजना का प्रतम कदम होगा वदोधरा में एक प्रशिक्षन केंद्र का निर्माण, जहां 4000 से अधिक कर्मचारियों को नई तकनीकी का प्रशिक्षन दिया जाएगा और फिर नदी, सड़क और रेल लाइन्स को पार करते हुए कई पुलों का निर्माण होगा इस परियोजना के निर्माण में 20,000 से अधिक लोगों को रोजगार मिलेगा समुद्र, पहाड, शहर, हर बाधा को लांगते हुए पांच करोड से अधिक नागरिकों के आर्थिक विकास को बढ़ावा देते हुए आगे बढ़ेगा ये रेल मार्क जापान के तकनीकी सहयोग से बनी ये रेल अतुल्निया होगी इस उच गती के रेल के आने से राष्ट्र की उन्नती होगी वन नव भारत का निर्माण होगा एतिहासिक साबरमती स्टेशन का नवीनी करण होगा जो इस परियोजना का आरम स्थल है 320 किलोमेटर प्रती घंटे की गती से चलने वाली इस ट्रेन की अंतर राष्ट्रिय मानुकों के अनुसार सखन जाच होगी मुंबई टर्मिनल से एहंदवाद के आठ घंटे के सफर को मातर दो घंटे में तै करेगी ये हाइस्पीड रेल सालाना 1.5 करोड यात्री इस से लाभानवित होंगे बभारत का नाम उचगती रेल के आधुनिक तक्नीकी का सफल उप्योग करने वाले राष्टों की शेणी में अंकित हो जाएगा और इस प्रकार संकल्प से संब्रिद्धी की ये गौरव्यात्रा पूरी होगी ये ट्रेन हम भारतियों के जजबे का आईना है अब प्रगिदी का सफर तेजी से हमें तै करना है चुनोतियों को पार कर अपना रास्ता बनाते हुए मन्जिल तक निश्चित ही पहुँचना है भारत के लिए आज का दिन रेल के इतिहास में एक नए युग का प्रारंब है भारत वासियो इस कुशन दक्ष आश्चर जनक सर्वगुण संपन्न ट्रेन के लिए हम हमारे रेल अधिकारियों को विश्विस्तरिय प्रशिक्षन देंगे हम मानिनी प्रधान मंत्री जापान His Excellency Mr. Shinzo Abe और भारत के मानिनी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी से अनुने करते हैं कि ट्रिप्या हाइ स्पीड रेल प्रयोध्योगी की प्रशिक्षन संस्थान बडोदरा की आधा शिला पट्टिका का अनावरन करें रिमोट का बटन दबा कर जी हाँ इस इंस्टिटूट वडोदरा का अनावरन किया गया शिला न्यास पट्टिका का अनावरन और यह देखे साइट इसी ट्रेनिंग इंस्टिटूट वडोदरा की साइट का बहुत ही लाइफ फीट आपको हम दे रहे हैं काम का शुभारम में भी हो चुका है बहुत बहुत बढ़ाई बहुत बहुत सारे शुख काम नाए अब हम मानिनी प्रधान मंत्री जापान तथा भारत के मानिनी प्रधान मंत्री से विनम्र अनुनै करते हैं कि कृपिया इस ड्रीम प्रोजेक्ट की छिलान्यास पटिका का रिमोट द्वारा अनावरण करके भूमी पूचन को संपन्ने करें. जी हां, भारत की तेजी से चलती विकास यात्रा की एक और सौगात, दोनों देशों की मित्रता का एक बहुत ही एतिहासिक बल, बहुत-बहुत मुबारक हो. बहुत-बहुत बधाई और शुपकाम नाएं, कोची-कोची धन्यवाद मानी निये, बहुत-बहुत धन्यवाद आपका.